पाली के देसूरी में बस हाथसे में तीन लोगों की मौत हो गई वहीं 40 या 30 हाथसे में घयल हुए पंजाब मोड के पास मोड पर टन लेनी के समय बस आनियंतित हो गई और सामने चटान से जाटक रही रास्ते से जारही लोगों ने बस के शीशे तोड़ कर लोगों को बाहर निकाला जहां आपको बता दे राजस्थान के पाले जिले में यात्रियों से भरी एक बस आने अंतित होकर चटान से जाटक रही इस हाथसे में तीन लोगों की मौके पर ही मौत हो गई जबकि चालिस अनिसावार यांख हैल हो गई फासा देसोरी पर बने पंजाब मौर के पास हुआ जानकारी के अनुसार टकर इतनी जबरदस्थ थी कि बस में पस से यात्रियों को शीशे तोड़ कर बहार निकालना पड़ा बताया जा रहा है कि रास्ते में मौर पर टर लेने के समय बस आने अत्रित हो गई फिर सामने चटान से जाकर टकरा गई टकर होते ही वहां चीक पुकार मच गई रास्ते से जा रहें लोगों ने बस के शीशे तोड़ कर यात्रियों को अंदर से बाहर निकाला लेकिन इस हाथ से में तीन लोगों की मौके पर ही मौत हो चुकी थी बाकी खायलों को मौके पर पहुची पुलिस की मदद से अस्पताल पहुचाया गया जहां उनका इलाज चल रहा है जह आपको बता दे देशुरी के पास इस पंजाब मोर पर अक्सर इस तरह की दुर्भटनाएं होती रहती है इससे पहले जोदपूर पाले एक्सप्रेस वे पर एक ट्रॉली और यात्री बस की आमने सामने भिरत हो गई हाथ सा निन्वली टोल के पास हुआ इस भिरत में बस में सवार 25 यात्री घायल हो गए थे बस वर ट्रॉली की बेहत होने से बस के पीछे चल रही कार भी उसमें चागुसी इसके चल पे उसका चालक भी घायल हो गया टोल नाके की सुचना पर रोहट और पाली से पुलिस का चापता मौके पर पहुँचा घायल हो यात्रियों को पाली के बांगर अस्पतार ले जाया गया बिरो रिपोर्ट आईपेन